हेलो फ्रिंज नेहाद की पाकशाला में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि घर में ही मख़न से घी कैसे बना सकते हैं। अगर आपको मखन की रेसिपी देखनी हो तो आप मेरी डिस्किप्शन बॉक्स में जाके उसके लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं मखन से घी बनाना इसके लिए हमने लिया है लगबग 1 kg मखन इसके लिए पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें अपना मखन ट्रांस्फर करेंगे यह हमने अपना मखन कढ़ाई में ट्रांस्फर कर लिया है अब गैस को जलाएंगे हमने अपना मखन गैस पे चड़ा दिया है अब हम इसको हाई फ्लेम पे तक तक रखेंगे जब तक की हमारा मखन पूरा पिघल न जाए यह देखिए हमारा मखन आधिल जादा पिघल चुका है अब मुश्किल से यह पाच मिनिट में पिघल जाएगा यह देखिए अब हमारा मखन पूरा पिघल चुका है अब बस इसको हाई फ्लेम पे तब तक रखेंगे जब तक हमारा मखन एक बार बॉइल न होने लगे यह देखिए अब हमारा मखन बॉइल होने लगा है तो हम अपनी गैस को मीडियम फ्लेम पे कर दिए और अब इसको मीडियम फ्लेम पे करके ऐसे ही छोड़ दीजे और इसको पकने दीजे ये धीरे-धीरे पक जाएगा ये देखिए अब हमारे घी का टेक्स्चर कितना चेंज हो गया है ये धीरे-धीरे ऐसे ही पकाते रहें और ये थीड़ी-धीर में बनके त्यार हो जाएगा ये देखिए अब इसका टेक्स्चर बिल्कुली चेंज हो गया है लगबग लबग 10 से 15 मिनिट के अंदर अंदर आपका घी बनके त्यार हो जाएगा ये देखिए अब हमारा घी लगबग लगबग त्यार हो चुका है बस इसे 5 मिनिट हम और पकाएंगे और ये बनके त्यार हो जाएगा ये देखिए अब हमारा घी बनके बिलकुल तयार है और अब हम अपना गैस का फ्लेम ओफ करेंगे और दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही रखा रहने दे जिससे कि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसको किसी प्लास्टिक के जार में ट्रांसफर कर लेंगे अब हमारा घी बनके तयार है और लगबग लगबग कुछ हद तक ठंडा हो गया है अब ये इतना ठंडा हो चुका है कि हम इसको इसली एक प्लास्टिक के कंटेनर में कर सकते हैं तो चलिए अब इसको हम एक प्लास्टिक के कंटेनर में ट्रांसफर करते हैं एक छन्नी ले लेंगे और इसको चम्चे से अब हम इसको चम्चे से धीरे धीरे से इसमें डालेंगे और हमें इसे छानना है देखिए अब हमने अपना घी प्लास्टिक के कंटेनर में छान के रख लिया है आप इसे देख सकते हैं कि ये ये लगबग लगबग हाफ केजी घी है जो की एक केजी मखण से निकला है आप एक केजी मखण से करीब हाफ केजी घी घर में बना सकते हैं जो की बहुत आसान है जादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू